टेस्टी फूड हम सबको पसंद है और टेस्ट को एन्हांस करने के लिए अगर हमें कोई और नई चीज मिल जाए तो उससे बढ़ा और क्या है आज मैं आप सबके सामने अपने यूट्यूब चैनल पे लेके आई हूँ डॉक्टर ओयटकर की पीज़ा टॉपिंग का रिव्यू आई होप आपको मेरा रिव्यू पसंद आए ये पीज़ा टॉपिंग का है डॉक्टर ओयटकर का फन अन फूड्स का जैसा कि आप देख पा रहे है मार्किट में आपको ये 85 रुपिस का मिलेगा जो की 325 ग्रैम्स का है होता क्या है ये पीज़ा बेस के उपर आप इस टॉपिंग को लगाएंगे तो बहुत आपका पीज़ा टेस्टी बनेगा मैं यहाँ पर पढ़कर भी बता देती हूँ आपको क्या क्या लिखा हुआ है make delicious pizza by spreading 2 tablespoon topping on 8 inches pizza base no need to add vegetables from the top cause they are already present in the toppings yummy treat is ready to be ready by just sprinkling 2 tablespoon grated cheese and baking for 15 minute at 180 degree हाला कि इसमें बोल रहे हैं कि आपको extra कोई भी vegetable मिलाने की जरूरत नहीं है but मैं suggest करूंगी या जिस तरह से मैं इसको use करती हूँ मैं इस topping को लगाने के बाद भी उसके उपर vegetables extra जरूर sprinkle कर देती हूँ आप इसको pizza के अलावा कई सारे rolls वगेरा में भी mix and match करके इसको खा सकते हैं और उस roll को आप tasty बना सकते हैं जैसा कि मैंने आपको बताया 85 grams का आपको ये online भी मिल जाएगा और market में किसी भी shop पे easily मिल जाएगा मैं online का जहां से मिलेगा उसका link भी आपको description box में provide कर दूँगी इसके ingredient में क्या क्या है pizza topping, culinary sauce, इसके ingredient है water, tomato paste 26 gram, sugar, refined soybean oil, milk solids, onion, spices and condiments, iodized salt, vegetables, permitted acids, permitted antioxidants and contained permitted class preservatives इसके अंदर आपको nutrition value भी दी हुई है कि आपको इसमें कितना energy, कितना protein, कितना fat है ये zero trans fat है trans fat free है, eggless product है जैसे कि आप यहाँ पे साइन से भी देख पा रहे हैं और इसमें trans fat बिल्कुल नहीं है, थोड़ा बहुत saturated fat है carbohydrate और sugar भी आपको इससे मिलेगा कुल मिलाके product काफी पसंद आया मुझे तो I thought मैं इसका review आपके साथ share करूँ इससे pizza आपको और delicious और tasty बनेगा आईए, अब मैं आपको इसको दिखाती हुए किस तरह से आपको लगेगा इसको मैं packing को आपको खोल के दिखा देती हूँ यह pizza sauce आपको इस तरह का दिखेगा जैसा कि आप देख पा रहे हैं आप बस इसको लीजे two tablespoon और spread कर दीजे pizza पे और इससे आपका delicious pizza एकदम ready हो जाएगा consistency थिक है इसकी you can see this easily thick consistency है एक आपको एक like Indian spices होते हैं वैसा अचार जैसा आपको थोड़ा बहुत यह देखने में दिखेगा I hope आपको मेरे review पसंद आए पसंद आए तो please like देना मत भूलिएगा और अगर आपको लगे कि यह video share करने लायक है तो please अपने friends and family के साथ share भी कीजिए और अगर आपने अब तक मेरा video subscribe channel ना किया हो तो मेरे channel को subscribe भी जरूर कीजिए कोई comment हो तो please comment box में जरूर लिखेगा thank you so much bye bye